हेलो गाइस, सत श्री अकाल, राम राम, सलाम। कैसे हैं आप सब? होप सब बहुत अच्छे होंगे। आज का हमारा वीडियो होने वाला है weight loss और fat loss में क्या डिफरेंस है, what is fat loss and what is weight loss. ठीक है, आज हम हमारा जो वीडियो है इसके ऊपर है। तो चलिए आइए बात करते हैं weight loss क्या है और fat loss क्या है, इसको डिटेल में समझते हैं। Weight loss, weight loss guys कैसे होता है, ठीक है, और ये सही है या नहीं है, इसके बारे में बात करते हैं। जब कोई बंदा जिम के अंदर आता है, उसको नॉर्मली नहीं पता होता है कि मुझे weight loss करना है, fat loss करना है। मेरे साथ बहुत होता है, जब भी कोई नया बंदा आता है जिसे अपना वेट कम करना है, तो वो आके सबसे पहले एक ही चीज़ बोलता है कि weight loss करना है, तो मैं उसे एक्सप्लेन करता हूँ कि आपको weight loss नहीं fat loss करना है। मैं उसको आ, सारा कुछ बताता हूँ कि weight loss सही है क्या fat loss सही है, उसमें डिफरेंस। तो आज का ये वीडियो उसी पे होने वाला है कि weight loss सही है क्या fat loss सही है। एक बंदा आया जिम के अंदर जिसका वेट एग्जांपल 80 के जी और उसको करना है सिक्सटी के जी वेट करना है, ठीक है। तो वो आता है जिम में और कहता है कि सर मुझे weight loss करना है। अब यहाँ पे होता क्या है कि उसको सिर्फ ट्वेंटी के जी लॉस करना है, ठीक है, जो कि गाइज muscle mass को मेंटेन करते हुए काफ़ी अच्छे तरीके से भी हो सकता है। लेकिन प्रॉब्लम कहाँ आती है कि नॉलेज की कमी, आपके जो ट्रेनर हैं उनकी, और कुछ ट्रेनर ऐसे होते हैं जो बताते नहीं हैं, ठीक है, एक्सप्लेन नहीं कर पाते चीज़ों को, उन्हें पता ही नहीं होता। I think मुझे ऐसा लगता है जब भी कोई मेरे पास आता है और मुझसे कहता है कि सर मुझे weight loss करना है, तो मैं उसे एक्सप्लेन करता हूँ कि सर weight loss नहीं, weight loss नहीं करना है, आपको fat loss करना है। तो उसका क्वेश्चन होता है कि सर आ, क्या डिफरेंस है। जब इतनी बात करते हैं ना तो फिर बंदे का अंदर उत्सुकता आती है कि सर ऐसा बोल रहे हैं तो क्यों बोल रहे हैं। तो आगे से क्वेश्चन आता है कि सर ऐसा क्यों। तो देखिए होता क्या है, जब आप अपना weight loss करते हैं ना तो आपकी बॉडी में muscle loss होता है, water लॉस होता है एंड fat loss होता है। Fat loss बहुत कम अमाउंट में होता है, लेकिन आपका muscle loss और water लॉस बहुत ज़्यादा होता है गाइस। उसी के साथ में देखते हैं fat loss में क्या होता है। Fat loss में गाइस सिर्फ और सिर्फ आपका ट्रेनर और जो भी जो भी आपका ट्रेनर है या जो भी जिस जो भी आपको गाइड कर रहा है, उसका मेन फोकस होता है आपके फैट पे, कि आपका फैट परसेंटेज वो कम करे। कैसे पता करेंगे आप कि आपका weight loss हो रहा है कि fat loss हो रहा है? चलिए इस पे बात करते हैं। आप पता ऐसे कर सकते हैं कि आपका एक महीने में कितना वेट गया, वन मंथ में आपका कितना वेट गया। अगर तीन से चार किलो जा रहा है बहुत अच्छी बात है, इतना ठीक है। कई सारी रिसर्च कहती है कि अगर पाँच से छः किलो के ऊपर अगर आपका वेट जाता है तो आपको हार्मोन्स अनबैलेंसिंग के प्रॉब्लम्स आ सकते हैं। कई सारी रिसर्च कहती है, आप गूगल में जाके सर्च कर सकते हैं।
इतना, इससे ज़्यादा वेट आपका गया, पाँच से छः किलो से ऊपर आपका वेट गया, तो आपके हार्मोन्स अनबैलेंस हो सकते हैं। जो गुड fat loss की कैटेगरी में जो वेट आता है वो आता है तीन से चार किलो, इनफ है, इतना जाता है महीने में, कोई दिक्कत नहीं है। मैंने हमेशा से अपने क्लाइंट्स को फैट पे टारगेट किया है उनके, ना कि उनके वेट पे टारगेट किया है। इसके लिए करना क्या होता है, आपको ट्रेनिंग पैटर्न को बदलना होता है। तो I think यहाँ तक के आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ। अगर आप weightloss करते हैं तो आपका मसल लॉस होगा, आपका fatloss होगा, आपका मिनरल्स, आपका water लॉस होगा। इतनी सारी चीज़ें करके आप एक fat loss, weight loss में जाते हैं और आपको इमेज शो हो रही होगी, जब आप weightloss करते हैं तो आप कुछ इस तरीके से, इस तरीके से आपका बॉडी पोस्चर होता है। अब इसी के साथ में जब आप fatloss करते हैं तो आपकी बॉडी का स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से होता है। तो आप देख लीजिए आपको कैसे बनना है, ठीक है। Weight loss और fatloss में यही डिफरेंस है। जो आपका मसल होता है ना, वो आपके फैट से तीन गुना हैवी होता है, ठीक है। अब जब आपका एक महीने में आठ से दस किलो वेट गया तो आप बताइए आपका क्या गया। आप बहुत जो वीडियो देख रहे हैं, मुझे लगता है कि आप बहुत ज़्यादा दिमाग के तेज़ हैं और आप समझ पा रहे हैं चीज़ों को कि आपका अगर आठ से नौ किलो वेट एक महीने में जाता है तो वो आपका क्या गया, आपका फैट गया, मसल गया। तो मसल लॉस करना ज़्यादा अच्छा है कि fatloss करना ज़्यादा अच्छा है? तो गाइस यही एक डिफरेंस है fatloss और weight loss में। तो कभी भी आप जिम जाते हैं तो अपने ट्रेनर से बोलिए कि सर मुझे weightloss नहीं करना है, मुझे fatloss करना है, ठीक है। Fatloss में फिर वो आपका वर्कआउट प्लान डिज़ाइन करेगा, आपकी मैक्रोस जो आपका डाइट है आपकी वो आप मैनेज करेगा, आपकी आपकी डाइट को अच्छे तरीके से डिज़ाइन करेगा, जिसमें आपका प्रोटीन इंटेक हाई रहेगा, ठीक है। अभी आपके बॉडी वेट का वन ग्राम या वन वन पॉइंट फाइव, ठीक है, आपके बॉडी वेट के अकॉर्डिंग जो भी रहेगा वो उस चीज़ को रखेगा। फिर आपका कार्ब को थोड़ा सा लो करेगा एंड फैट को। तो इस तरीके से आपका fatloss प्रोसेस, फिर वर्कआउट, उसमें वर्कआउट पैटर्न डिज़ाइन करेगा आपके लिए, जिसमें आपका जो fatloss का जो वर्कआउट पैटर्न होता है वो होता है हाई इंटेंसिटी वर्कआउट करना होता है, ठीक है, उसके साथ में रेजिस्टेंट ट्रेनिंग करनी होती है एंड वेट ट्रेनिंग करनी होती है। तो ये सारा कुछ मिक्स करके आपका ट्रेनर आपको एक वर्कआउट प्रोग्राम आपके लिए बनाएगा और फिर आपका fatloss होगा। गाइस मेरे पास जितनी भी पीटीज fatloss के लिए आती है तो मैं उन्हें सबसे पहले वो तो मुझसे आके यही कहते हैं सर मुझे weightloss करना है। आज तक क्या ऐसा नहीं हुआ जितनी भी पीटीज मेरे पास आई सर weightloss करना है। तो फिर मैं उन्हें डिफरेंस समझाता हूँ, बहुत अच्छे तरीके से काउंसलिंग लेता हूँ बैठ के। फिर वो लोग कहते हैं कि हाँ सर मुझे fatloss करना है। और गाइज मैं अपनी पीटी के दो तीन किलो से कम उनका एक महीने में नहीं जाता वेट, क्योंकि मैं टारगेट ही नहीं करता वेट को, मैं फैट को टारगेट करता हूँ। और मेरा वर्कआउट पैटर्न जो प्रोग्राम्स मैं फॉलो करता हूँ वो मेरा खुद का बनाया हुआ प्रोग्राम्स होता है। वो नहीं कि वही चेस्ट प्रेस, वही इंक्लाइन डिक्लाइन, वही सब चीज़ें, मैं वो बिल्कुल नहीं करता हूँ। मैं अपने खुद के प्रोग्राम डिज़ाइन करता हूँ और फिर उनको मैं अपने प्रोग्राम्स ही जो fat loss के हैं या फिर मसल बिल्डिंग का बंदा आया तो मसल बिल्डिंग के, तो मैं अपने प्रोग्राम्स खुद बना के उनके, उनको फॉलो करवाता हूँ और काफ़ी अच्छे रिजल्ट गाइस उनके आते हैं। तो I think आपको डिफरेंस समझ में आ गया होगा कि fat loss और weight loss में क्या डिफरेंस है। काफ़ी अच्छे तरीके से आपको मैंने एक्सप्लेन किया है। आ, कभी भी आप जिम जाते हैं तो कभी भी आप जिम जाके ये ना कहें कि मुझे weight loss करना है, आप जाके कहिए कि मुझे fat loss करना है और उनसे अपने ट्रेनर से जिम में जाकर बात करिए। देखिए होता क्या है, नॉर्मली लोग क्वेश्चन नहीं करते। यार आपने अपने आप को सौंपा है किसी और को, आ, अपने आप को दिया है कि यार मुझे बस आप फिट कर दीजिए, that's it. तो आप वहाँ पे क्वेश्चन करिए। आप क्वेश्चन नहीं करोगे तो सामने वाला बंदा आपको नहीं बताएगा चीज़ें। बाकी ये फ़र्ज़ बनता है एक ट्रेनर का कि आपको बताए, जो आपको पर्सनली आपने हायर किया, आप बताए वो आपको कि भाई क्या डिफरेंस है चीज़ों में, मैं आपको करवा रहा हूँ तो क्यों करवा रहा हूँ। अगर पर्टिकुलर कोई एक्सरसाइज भी अगर मैं किसी को करवाता हूँ तो मैं एक्सप्लेन करता हूँ कि ये जो एक्सरसाइज मैं आपको करा रहा हूँ ये मैं इस वजह से करा रहा हूँ और इससे ये बेनिफिट होगा। तो अपने ट्रेनर से बात करिए। Weight loss fat loss का डिफरेंस I think आपको समझ में आ गया होगा। अब जब भी आपको weight loss करना है, fatloss, तो आप अपने ट्रेनर से जाकर बात करिए कि सर मुझे weight loss नहीं करना है, मुझे fatloss करना है। फैट को टारगेट करिए गाइस, मसल को टारगेट नहीं करिए। मसल लॉस होगा तो आपको प्रॉब्लम्स होंगी, muscle loss, water loss, minerals loss होंगे आपके। आप पतले तो हो जाएंगे। सबसे पहले आप ये चीज़ समझिए कि पतला नहीं होना है, फिट होना है। जिम जाते हैं आप तो आप वेट को टारगेट करके ये मत सोचिए कि आपको पतला होना है। जब आप वेट को टारगेट, फैट को टारगेट करके, वेट को टारगेट करके आप अगर जिम में जाते हैं कि मुझे weight loss करना है तो आप कुछ इस तरीके से दिखेंगे। तो आपको क्या ऐसा दिखना है? आप जब फैट को टारगेट करेंगे तो कुछ आप इस तरीके से दिखेंगे। तो ये एक डिफरेंस है, ठीक है। Fatloss में मैं अपनी क्लाइंट्स का फैट टारगेट करता हूँ गाइस, उसके लिए प्रोग्राम डिज़ाइन करना होता है वर्कआउट का, उसके लिए डाइट डिज़ाइन करनी होती है अच्छे से, उसके लिए प्रॉपर उनका डेली शेड्यूल बनाना पड़ता है कि यार ये पूरे दिन में कितनी कैलोरीज इंटेक कर रहे हैं, कितनी कैलोरीज ले रहे हैं। तो ये एक ट्रेनर का रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो अपने क्लाइंट्स को सारी चीज़ें बताए कि fat loss weight loss में क्या डिफरेंस है। गाइस एक एक महीने में दस दस किलो वजन, दस दस किलो weight loss कर देते हैं ट्रेनर अपने क्लाइंट का, क्योंकि वहाँ पे उनको नहीं पता होता है, ठीक है, कि भाई ये क्या हो रहा है। वो तो वेट मशीन पे फोकस कर रहे हैं कि दस किलो कम हो गया, ओ वाह मेरा तो दस किलो कम हो गया, पर उनको ये नहीं मालूम है कि ये दस किलो गया क्या है। तो गाइस थोड़ा स्मार्ट बनिए, थोड़ा अपने ट्रेनर से बात करिए कि भाई ये मेरा मसल तो मेरा फैट से टेन गुना, तीन गुना हैवी है, तो ये इतना सारा जो दस किलो वजन गया है ये गया किस चीज़ का है, ये तो बता। तो वो आपको एक्सप्लेन करेगा कि ये किस चीज़ का गया है। गाइस वो मसल गया है आपका, water muscle, फैट भी गया है लेकिन फैट परसेंटेज बहुत कम है, आपका मसल गया, आपका water गया।
और वहीं पे अगर आप एडवांस चीज़ें करते हैं, उसको अपने ट्रेनर को बोलते हैं कि मुझे सर फैट टारगेट करना है, जब वो फैट टारगेट करेगा आपका वेट दो से तीन किलो ही जाएगा मंथली, उससे ऊपर जा ही नहीं सकता, क्योंकि मसल मास तो मेंटेन कर रहा है ना। मसल तो उसमें भी लॉस होता है गाइस, लेकिन रेशियो कम हो जाता है। जहाँ पे आपका सीधा हंड्रेड परसेंट मास जा, आ, मसल मास जा रहा है, वहाँ पे आपका टेन परसेंट ट्वेंटी परसेंट में आ जाएगा। तो मसल मास को मेंटेन करते हुए अपना fat loss करिए। fat loss में होता है क्या, आप कैसे पता करेंगे कि आपका fat loss हो रहा है? आपका वेट जाएगा दो से तीन किलो, उससे ऊपर हिलेगा नहीं, और आपका साथ में इंचेस लॉस होंगे, ओवरऑल इंचेस लॉस होंगे, वो समझ में आता है। और दूसरी बात, आपका स्ट्रेंथ बिल्ड होगी। अगर आपका weightloss गया, आप बिल्कुल थका थका फील करेंगे, आपको एनर्जी फील नहीं होगी, ठीक है। और अगर, अगर आप fatloss करते हैं तो आपका उसमें वर्कआउट होगा, आपका हाई इंटेंसिटी वर्कआउट होगा, आपका कार्डियो है ना, क्रॉसफिट, उसके साथ में आपका रेजिस्टेंट ट्रेनिंग होगी, उसके साथ में आपका वेट ट्रेनिंग होगी। वेट ट्रेनिंग रेजिस्टेंट ट्रेनिंग से आपकी मसल टारगेट होगी। गाइस, जितना अच्छा मसल मास उतना अच्छा fat loss, ठीक है। जितना अच्छा मसल मास आपका रहेगा उतना अच्छा fat loss होगा। तो मसल मास को टारगेट करिए कि वो मेंटेन रहे, ज़्यादा से ज़्यादा सेफ रहे और आपका फैट जाए। तो ये डिफरेंस है गाइस fat loss और weightloss में। I think मैंने बहुत अच्छे तरीके से आपको एक्सप्लेन किया है चीज़ों को। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को हिट कर दें। इससे होगा क्या कि जब भी हम कोई नया वीडियो बनाएंगे तो सबसे पहले आप लोगों तक पहुंचेगा। गाइस, हमारा इंस्टाग्राम भी है, इंस्टाग्राम पेज को यहाँ पे फॉलो कर लीजिए। आपके नीचे यहाँ पे डिस्प्ले में शो होता होगा इंस्टाग्राम आईडी, तो यहाँ भी जाके हमें फॉलो कर लीजिए। यहाँ पे भी FITNESS से डेली, FITNESS की डेली टिप्स और एक्सरसाइज के पैटर्न्स डलते रहते हैं, जिससे कि आपको हेल्प होगी। Thank you, thank you for watching, thank you.